हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में। फ्रेंड्स, डिस्क्रिप्शन में telegram group का और facebook page का लिंक दिया हुआ है, आप वहां से हमारी सारी अपडेट्स ले सकते हैं। तो चलिए आज का सेशन स्टार्ट करते हैं। कर्ण का किला कहाँ पर है? Option A Bhiwani, option B Ambala, option C Sonipat and option D कोई नहीं। डियर फ्रेंड्स, इसका आंसर है ऑप्शन बी अंबाला। तो चलिए अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। बहादुरगढ़ का प्राचीन नाम क्या था? Option A Sharfabad, option B Bhawana, option C Rohtak and option D A and B. Friends, इसका आंसर है ऑप्शन बी बवाना। तो चलिए अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। बीरबल का संबंध किस स्थान से है? Option A Budiya, option B Amin, option C Naham and option D Beri. Friends, इसका आंसर है ऑप्शन ए बुढ़िया। तो चलिए अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हरियाणा कॉलेज टीचर्स यूनियन के संस्थापक कौन थे? Option A Chhotu Ram, option B Om Prakash Goyal, option C professor Tej Singh and option D captain Ranjit Singh. Friends, इसका आंसर है option C professor Tej Singh. तो चलिए अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। केंद्रीय भैंस अनुसंधान संस्थान कहाँ है? Option A Hisar, option B Chandigarh, option C Bhiwani and option D Panipat. Friends, इसका आंसर है ऑप्शन ए हिसार। तो चलिए अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हरियाणा के किस जिले में सबसे कम वन क्षेत्र है? Option A Hisar, option B Panipat, option C Mahendragarh and option D Fatehabad. Friends, इसका आंसर है ऑप्शन डी फतेहाबाद। तो चलिए अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हरियाणा राज्य वन नीति किस वर्ष बनाई गई? Option A 2008, option B 2010, option C 2012 and option D 2006। Friends, इसका आंसर है ऑप्शन नंबर डी 2006 में। नेक्स्ट क्वेश्चन, गांधी जी पलवल में कब गिरफ्तार हुए? ऑप्शन ए 8 अप्रैल 1999, ऑप्शन बी 10 जनवरी 2000, ऑप्शन सी 7 मार्च 2002 एंड ऑप्शन डी 15 जुलाई 1995। फ्रेंड्स, इसका आंसर है ऑप्शन ए 8 अप्रैल 1999 में।
तो चलिए अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। फ्रेंड्स, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आपको हमारे चैनल से आने वाली सारी अपडेट्स मिल सके। नाइन्थ क्वेश्चन, छछरौली का विद्रोह कब हुआ? ऑप्शन ए 1816 ईस्वी में, ऑप्शन बी 1825 ईस्वी में, ऑप्शन सी 1818 ईस्वी में एंड ऑप्शन डी 1850 ईस्वी में। फ्रेंड्स, इसका आंसर है ऑप्शन नंबर सी 1818 ईस्वी में। नेक्स्ट क्वेश्चन, यमुना नदी हरियाणा के किस जिले की सीमा को नहीं छूती? Option A Hisar, option B Panipat, option C Ambala and option D Sirsa. Friends, इसका आंसर है ऑप्शन नंबर सी अंबाला। चलिए अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। काला तीतर पर्यटन स्थल किस जिले में है? Option A Jind, option B Fatehabad, option C Hisar and option D Sirsa. Friends, इसका आंसर है ऑप्शन नंबर डी सिरसा। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। पिंजौर में स्थित गार्डन का क्या नाम है? Option A Yadavindra garden, option B Karan lake garden, option C rose garden and option D Sultanpur. Friends, इसका आंसर है option number A Yadavindra garden. Next question, Haryana में भैंस की कौन सी नस्ल प्रसिद्ध है? Option A Jafarabadi, option B Murrah, option C Surti and option D इनमें से कोई नहीं। फ्रेंड्स, इसका आंसर है ऑप्शन बी मुर्रा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। पानीपत की पहली लड़ाई में बाबर के विद्रोह कौन था? Option A Rana Sanga, option B Rana Kumbha, option C Ibrahim Lodi and option D इनमें से कोई नहीं। फ्रेंड्स, इसका आंसर है option number C Ibrahim Lodi. चलते हैं आज के लास्ट क्वेश्चन की तरफ। हरियाणा के किस जिले में फिरोज शाह की लाट अवस्थित है? Option A Fatehabad, option B Mahendragarh, option C Hisar and option D Panipat. Friends, इसका आंसर है ऑप्शन नंबर ए फतेहाबाद। चलिए फ्रेंड्स, आज का सेशन हमारा यहाँ पर ही समाप्त होता है। अगर फ्रेंड्स आपको हमारा सेशन अच्छा लगा हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और अपने सजेशन देते रहिए। और फ्रेंड्स, मॉर्निंग में 8 बजे करंट अफेयर्स का सेशन भी अपलोड कर दिया जाता है, आप वहाँ से भी स्टडी कर सकते हो। और जल्द ही हमारे चैनल पर रीजनिंग, मैथ, इंग्लिश सब अवेलेबल करा दिया जाएगा। थैंक यू फ्रेंड्स, जुड़े रहिए।